Hello students, welcome to Magnet Brains. आज जो हम आपको चैप्टर पढ़ा रहे हैं ये हमारी वसंत बुक का चैप्टर है Neelkanth. लिखित है महादेवी वर्मा जी द्वारा। ये गद्य की रेखाचित्र विधा में लिखा गया है। रेखाचित्र मतलब कोई चीज हमारे सामने ऐसे प्रस्तुत की जाए कि एक एक घटना एकदम बारीकी से बताई जाती है कि हाथ कहाँ है, पैर कहाँ है, किस तरीके से क्या चीजें, अगर किसी को मारा तो हाथ की कितनी उंगलियां उसके छप गई, ये सारी चीजों का विस्तृत वर्णन जब करते हैं, यानी कि हमारे सामने हर एक चीज का रेखा चित्र खींचते चलते हैं कि ये घटना ऐसे घटी, ये चीज ऐसे घटी, सारी चीजें हमारे सामने जैसे लगता है कि पूरा डिटेलिंग में बताई जा रही है, तो वो हमारा क्या होता है, रेखा चित्र। तो महादेवी वर्मा जी ने जो ये हमारे सामने प्रस्तुत किया है, उनके पास मोर आए, कैसे आए मोर, वो किस तरीके से उनके पास रहे, किस तरीके से उनका देहावसान हो गया, सारा चीजें, उनकी मृत्यु कैसे हुई, सारा इस चैप्टर में हमें महादेवी वर्मा जी ने बताया है। साथ ही हमको जो है, हम आपको बता दें, महादेवी वर्मा जी को बहुत ही अधिक जानवरों से, पशु पक्षियों से प्रेम था। तो उनके पास बहुत ही तरह तरीके के जानवर रहे। इवन गिलहरी थी आपकी, गिल्लू, गिल्लू कहानी भी आप आगे चलकर पढ़ोगे। उनकी एक हिरनी थी सोना, उसके बारे में भी जब आप आगे का क्लासेस में आएंगे तो आप उनकी भी स्टोरीज पढ़ेंगे कि उनकी कैसे कैसे उनके पास में जो है एक कुत्ता था। सब चीजें आपको आगे आगे उनकी रचनाओं में हमको देखने को मिलेगी। तो अभी जो हम पढ़ने जा रहे हैं उनके द्वारा ए, किस तरीके से उनको मोर मिले, मोर का जोड़ा मिला, कैसे उनके पास रहा और कैसे उसकी मृत्यु हो गई, ये सभी चीजें हम इसके अंदर पढ़ने जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं चैप्टर। सबसे पहले, उस दिन एक अतिथि को स्टेशन पहुंचाकर मैं लौट रही थी कि चिड़ियों और खरगोशों की दुकान का ध्यान आ गया और मैंने ड्राइवर को उसी ओर चलने का आदेश दे दिया। मतलब वो हमेशा वहां से पशु पक्षी खरीदती थी। तो एक अतिथि उनके आए तो उसको स्टेशन छोड़ के वो वापस लौट रही थी, तो फिर उस दुकान की तरफ चल दी जहां पर पशु पक्षी मिलते थे। बड़े मियां चिड़िया वाले की दुकान के निकट पहुंचते ही उन्होंने सड़क पर आकर ड्राइवर को रुकने का संकेत दिया। यानी कि जैसे ही हम पहुंचने वाले थे उससे पहले ही ड्राइवर को बड़े मियां ने रोक दिया। मेरे कोई प्रश्न करने से पहले ही उन्होंने कहना आरंभ कर दिया। इससे पहले महादेवी वर्मा जी कोई प्रश्न पूछती उससे पहले ही बड़े मियां ने बोलना शुरू कर दिया। क्या कहा? सलाम गुरुजी, पिछली बार आने पर आपने मोर के बच्चों के लिए पूछा था। यानी कि आप जब लास्ट टाइम I थी तो आपने मुझसे मोरों के लिए पूछा था। शंकरगढ़ से एक चिड़ी चिड़ी मार दो मोर के बच्चे पकड़ लाया। यानी कि शंकरगढ़ एक जगह का नाम है, वहां से एक चिड़ी मार यानी चिड़ियों को पकड़ने वाला जो है वो दो मोर के बच्चों को पकड़ के लाया है। एक मोर है एक मोरनी, आप पाल लें। मतलब एक मोर है और एक मोरनी अगर हो तो आप इनको ले जाइए और पाल लीजिए। मोर के पंजों से दवा बनती है। उन्होंने बताया कि मोर के जो पंजे होते हैं यानी कि उनके जो जिनसे वो बैठते हैं उनसे जो है दवाएं बनती हैं। सो ऐसे ही लोग खरीद खरीदने आए थे, मतलब जो लोग मोर को काट के मार के उसके पंजे ले लें और उनसे दवा बना लें, ऐसे लोग उसको खरीदने के लिए आ रहे थे। आखिर मेरे सीने में भी तो इंसान का दिल है, तो अर्थात मैं कैसे इतने अच्छे जो है पशु को, पक्षी को जो है दे देता कि हाँ भैया ले जाओ मारो इनके पंजों को जो है तुम दवा बना लो। तो मेरी इच्छा नहीं हुई तो मैंने उनको नहीं बेचा ऐसे लोगों को। मारने के लिए ऐसी ही मासूम चिड़ियों को कैसे दे देता, मैं किसी को कैसे दे देता कि लो भैया ले जाओ और मारो। टालने के लिए मैंने कह दिया गुरुजी ने मंगवाए हैं, मैंने उनको टालने के लिए बोल दिया कि हमारे एक ग्राहक है गुरुजी, उन्होंने हमसे मोर मंगवाए थे। वैसे ये कमबख्त रोजगार ही खराब है, बस पकड़ो पकड़ो मारो मारो, मतलब लोग लाओ और मारो, ये धंधा ही बहुत खराब है, हमें ऐसा धंधा नहीं करना चाहिए। बड़े मियाँ के भाषण की तूफान मेल के लिए कोई निश्चित स्टेशन नहीं था, मतलब बड़े मियाँ बोले जा रहे थे, जो लाइन बोली गई इसका क्या मतलब था, निश्चित स्टेशन नहीं, मतलब वो बराबर बोले जा रहे थे, बोले जा रहे थे, बोले जा रहे थे, बीच में रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। सुनने वाला थक कर जहां रोक दे वहीं स्टेशन मान लिया जाता था। कि जब सुनने वाला थक जाता था तो उनको खुद ही बोलता था कि भैया रुक जाओ, तो यानी कि उसी वहीं पर वो रुकते थे, वरना कहीं ना रुके वो। इस तथ्य से परिचित होने के कारण ही मैंने बीच में ही उन्हें रोककर पूछ लिया। मैं ये बात जानती थी कि जब तक मैं नहीं रोकूंगी वो चुप नहीं होंगे, इसलिए मैंने उनको बीच में ही रोककर पूछ लिया। मोर के बच्चे हैं कहाँ? बड़े मियाँ के हाथ के संकेत के अनुसरण करते हुए मेरी दृष्टि एक तार के छोटे से पिंजरे तक पहुंची। यानी कि उन्होंने तुरंत इशारे से कहा उस तरफ, तो अनुसरण करते हुए मतलब हाथ की उंगली का इशारा करते हुए जैसे मैंने उनके इशारे की तरफ देखा तो वहां पर एक तार का पिंजरा था, उसमें दो पक्षी थे। पिंजरा इतना संकीर्ण था कि वे पक्षी कि वे पक्षी शावक जाली के गोल फ्रेम में किसी जड़े चित्र जैसे लग रहे थे। मतलब वो इतना छोटा था कि बच्चे जैसे लग रहा था कि वो एक चित्र है, वो एकदम उसके अंदर धसे एकदम सिकुड़े से बैठे हुए थे, वो इतना छोटा पिंजरा था। मेरे निरीक्षण के साथ साथ बड़े मियाँ की भाषण मेल चली जा रही थी, मतलब मैं देख रही थी और इधर बड़े मियाँ बोलते ही जा रहे थे, मतलब मैं उन पक्षियों को देख रही थी और बड़े मियाँ बराबर बोलते जा रहे थे। ईमान कसम गुरुजी, चिड़ी मार ने मुझसे इस मोर के जोड़े के नगद तीस रुपए लिए हैं। उन्होंने बोला कि इसको मैंने तीस रुपए में खरीदा है। बारह कहा, भाई जरा सोच तो, मतलब हमने उससे बोला बारह कहा तो उसने बोला सोच तो, अभी इस मोर की कोई खासियत भी नहीं है कि तू इतनी बड़ी कीमत ही मांगने चला है। मतलब मैंने बोला कि तुम मुझे बारह के दे दो, अभी इन दोनों में कोई मोर की खासियत तो है नहीं, इतने में दे दो, लेकिन वो ना माना। पर वह मन, मंजूरी क्यों सुनने वाला, मतलब वो क्यों सुनता, उसने नहीं सुनी। आपका ख्याल करके अचता पछता कर देना ही पड़ा। फिर मैंने सोचा गुरुजी ने मंगाया है इसलिए मैंने उसको तीस रुपए दे ही दिए।
अब आप जो मुनासिब समझे, अस्तु तीस चिड़ी मार के नाम के और पांच बड़े मियाँ के इनाम के देकर जब मैंने वह छोटा पिंजरा कार में रखवा रखा, तब मानो वह जाली के चौखटे का चित्र जीवित हो उठा। कहने का मतलब है तीस उन्होंने चिड़ी मार के नाम के दे दिए और पांच बड़े मियाँ के दे दिए, यानी टोटल पैंतीस रुपए में उन्होंने वो दोनों मोर खरीद लिए। और जब वो पिंजरा लाकर सामने रखा गया तो वो थोड़े हिलने लगे, तो लगा कि हाँ ये जीवित हैं। दोनों पक्षी शावकों के छटपटाने से लगता था मानो पिंजरा ही सजीव है और उड़ने योग्य हो गया है। मतलब दोनों छटपटा छटपटा रहे थे, जैसे लग रहा था हाँ ये दोनों जिंदा हैं, अब पिंजरा ही जो है उड़ने वाला है। घर पहुंचने पर सब कहने लगे तीतर है मोर कहकर ठग लिया। मतलब अभी उनमें मोर जैसी कोई बात नहीं थी। मोर जब छोटे रहते तो उनकी थोड़ी ना उनके ऐसे इतने सुंदर पर निकल आते हैं, सब हो जाता है, ऐसा नहीं होता है। वो छोटे से बहुत ही जैसे लगता है कोई तीतर बटेर जैसे जंगली पक्षी होते हैं उस तरीके से लगते हैं देखने में। तो जब वो लेके आई तो सब लोग घर वाले बोलने लगे ये तीतर है, तुमको मोर कहकर ठग लिया गया है। कदाचित अनेक बार ठगे जाने के कारण ही ठगे जाने की बात मेरे चिढ़ जाने की दुर्बलता बन गई। मतलब वो पहले भी कई बार ठगी जा चुकी थी पशु पक्षी के नाम पे, तो इस बात से वो बहुत ज्यादा चिढ़ गई थी। अप्रसन्न होकर मैंने कहा मोर के क्या सुरखाब के पर लगे होते हैं, हैं तो पक्षी ही। तो मतलब क्या मोर होते हैं तो क्या उसके बाद उसके पास मोर आ, सोने के पंख लगे होंगे, वो भी तो पक्षी ही है। चिढ़ा दिया जाने के कारण ही संभवतः उन दोनों पक्षियों के प्रति मेरे व्यवहार और यत्न में कुछ विशेषता आ गई। मुझे चिढ़ा दिया गया था कि तुम ठगी गई हो, इसलिए मैं उनके लिए ज्यादा संवेदनशील हो गई। किसके लिए? पक्षियों के लिए। तो उनकी ज्यादा देखभाल करने लगी। पहले अपने पढ़े लिखे पढ़ने लिखने के कमरे में उनका पिंजरा रखकर उसका दरवाजा खोला, फिर दो कटोरों में सत्तू की छोटी छोटी गोलियां और पानी रखा। मतलब जो उनका स्टडी रूम था उसमें इन्होंने दोनों पिंजरे रख के दरवाजे खोल दिए। एक कटोरी में सत्तू की छोटी छोटी गोलियां बना के रखी और एक में पानी वहां पर रख दिया। वे दोनों चूहे दानी जैसे पिंजरे से निकलकर कमरे में मारो खो गए। मतलब वो जैसे ही निकले, इतनी खुली जगह, इतने दिन से पिंजरे में बनते, खुली जगह मिली तो वो दोनों कहीं जाकर एकदम से छिप गए। कभी मेज के नीचे घुस गए, कभी अलमारी के पीछे। अब वो जगह ढूंढ रहे थे कहाँ पे, भाई वो भी डरे हुए थे। अंत में इस लुका छिपी से थक कर उन्होंने मेरी रद्दी कागजों की टोकरी को अपने नए बसेरे का गौरव प्रदान किया। मतलब जब सब उन्होंने अपनी जगह ढूंढ ली तो एंड में कहाँ जाकर वो रुके, जो उनकी रद्दी कागज की टोकरी थी उसमें उन्होंने अपना घर बना लिया। दो चार दिन वे इसी प्रकार दिन में इधर उधर गुप्तवास करते और रात में रद्दी की टोकरी में प्रकट हो जाते। मतलब दिन में वो कहीं पर भी रहते थे, मतलब कमरे में कहीं भी, कभी अलमारी के पीछे, बेड के नीचे, कहीं पर भी रहते थे, मेज के नीचे, लेकिन रात में क्या होता था, वो अपनी रात रद्दी की टोकरी में ही बिताते थे। फिर आश्वत हो जाने पर कभी मेरी मेज पर, कभी कुर्सी पर और कभी मेरे सिर पर अचानक अवाभि क्या सॉरी अवाभिर्भूत हो जाते। क्या होता, जब वो पता चल गया कि अब यहाँ पे मुझे कोई नुकसान नहीं होगा, अब मैं यहाँ पर ठीक हूँ, मुझे कोई खतरा नहीं है, तो वो कभी भी, कभी मेज के ऊपर, कभी उनके सर पे, कभी कुर्सी पे हमेशा सामने आने लगे। पहले छुप के रहते थे, अब वो लोग सामने आके रहने लगे। खिड़कियों में तो जाली लगी थी पर दरवाजा मुझे निरंतर बंद रखना पड़ता था। क्या होता था कि खिड़कियां जाले में लगी थी, खिड़कियां खोली, लेकिन दरवाजा अगर खोल देते ये लोग बाहर निकल जाते। तो उनके पास और भी जानवर थे, तो उनसे खतरा था कि कहीं उनको मार ना दे। खुला रहने पर चित्रा यानी मेरी बिल्ली, उनकी बिल्ली भी थी एक जिसका नाम था चित्रा, इन नवा नवांगुतों का पता लगा सकती थी और तब उनके शोध का क्या परिणाम होता है यह अनुमान करना भी कठिन नहीं है। मतलब अगर दरवाजा खुला रहता तो चित्रा इनका पता लगा लेती और फिर मैं इन पक्षियों का पता लगाना मेरे लिए कोई परिणाम नहीं होता, अर्थात वो बिल्ली जो है इन लोगों को मार के खा जाती। मैं ढूंढती भी तो वो कहाँ होते, वो तो मर चुके होते, मैं ये चीज समझ जाती। वैसे वह चूहों पर भी आक्रमण करती थी, परंतु यहाँ तो दो सर्वथा अपरिचित पक्षियों की अनाधिकार चेष्टा का प्रश्न था। क्या था, चित्रा हमेशा जो है वो चूहों पर भी अटैक करती थी, लेकिन यहाँ तो दो पक्षी थे और वो भी परिचित नहीं थे, तो उन पर भी अधिकार जमाने की चेष्टा थी, यानी कि अधिकार जमाने की चेष्टा में वो उनको मार भी सकती थी। उसके लिए दरवाजा बंद रहे या आ, बंद रहे और ये दोनों उनकी दृष्टि में ऐरे गहरे मेरी मेज को अपना सिंहासन बना लें। यह स्थिति चित्रा जैसी अभिमानी मान मार्जरी जारी के लिए असह्य हो जाती। मतलब मांजरी के मतलब बिल्ली का मतलब है। तो अगर ये क्या होता कि मेरी अनुपस्थिति में दरवाजा खुला रह जाता और ये दोनों मेज के ऊपर प्रकट हो जाते, तो चित्रा आती तो उन्हें लगता कि ये कौन आ गया, तो वो क्या करती, वो इन दोनों के ऊपर आक्रमण कर देती। ये उसको बिल्कुल भी जो है मंजूर नहीं था कि मेरी मेज कुर्सी पर उसके अलावा कोई और आए। जब मेरे कमरे का कायाकल्प चिड़िया खाने के रूप में होने लगा, तब मैंने बड़ी कठिनाई से दोनों चिड़ियों को पकड़कर जाली के बड़े घर में पहुंचाया, जो मेरे जीव जंतुओं का सामान्य निवास था। अब क्या हुआ, उनका कमरा एकदम चिड़ियाघर की तरह लगने लगा था। हमेशा जब भी देखो वहां भाई वो गंदगी भी फैलाते थे। तो उन्होंने क्या किया, फिर उनका एक बड़ा सा जीव जंतुओं का पिंजरा था, उन्होंने उन दोनों मोरों को निकाल के उस पिंजरे के अंदर डाल दिया। दोनों नवागंतुकों ने पहले तो रहने वालों में वैसा ही कौतूहल जगाया जैसे नववधु के आगमन पर परिवार में स्वाभाविक है। मतलब वो दोनों जब उस पिंजरे के अंदर गए तो वहां जितने जीव जंतु थे उनके लिए वैसा ही कौतूहल, मतलब जागरूकता का कारण था। जैसे घर में कोई नववधु आ जाए तो उसके बारे में सब लोग जानने के लिए इच्छुक रहते हैं, उसको देखने के लिए इच्छुक रहते हैं, वैसे ही सारे पशु पक्षी उन मोर के दोनों बच्चों के लिए जानने के लिए इच्छुक थे।
लक्का कबूतर नाचना छोड़कर दौड़ पड़े। कबूतर थे, उनका क्या नाम था? लक्का। वो दोनों जो है नाचना छोड़कर दौड़ पड़े और उनके चारों ओर घूम घूम कर गुटर गूं की रागनी अलापने लगे। मोर जब गए तो कबूतर गया, उनके चारों ओर चारों ओर घूमने लगे और गुटर गूं गुटर गूं करने लगे। बड़े खरगोश सभ्य सभासदों के समान क्रम से बैठकर गंभीर भाव से उनका निरीक्षण करने लगे और उनके जो कबू खरगोश थे वो लाइन से बैठ के उन लोग को देखने निरीक्षण करने लगे कि ये कैसे हैं। ऊन की गेंद जैसे छोटे खरगोश उनके चारों ओर उछल कूद भी मचाने लगे। मतलब कुछ लाइन से बैठे थे और कुछ उनके चारों तरफ उछल कूद करने लगे। तोते मानो भली भांति देखने के लिए एक आंख बंद करके उनका परीक्षण करने लगे। तोते क्या थे, एक आंख बंद करके बहुत ध्यान से देख रहे थे आखिर ये कैसे हैं। उस दिन मेरे चिड़ियाघर में मानो भूचाल आ गया। जिस दिन वो दोनों पक्षी मैंने अंदर किए थे उस दिन क्या हुआ, वो चिड़ियाघर के अंदर हमारे भूचाल आ गया था। सब ही इधर से उधर उन मोर के बच्चों को निरीक्षण कर रहे थे। धीरे धीरे दोनों मोर के बच्चे बढ़ने लगे। उनका कायाकल्प वैसे ही क्रमशः और रंगमय था जैसा इल्ली से तितली बनने का होता है। तो अब क्या हुआ, दो दोनों मोर थे वो धीरे धीरे बड़े होने लगे। जब ये बड़े होने लगे तो जैसे इल्ली से तितली बनते, इल्ली कैसी रहती है, बेरंग सी, तो वो क्या हुआ, वो जो है अब बिल्कुल रंग बिरंगे से होने लगे, बहुत सुंदर से होने लगे कि वो पहले बेकार से एकदम भूरे रंग के थे, अब उनमें रंग आने लगे थे और बहुत ही सुंदर लगने लगे थे। मोर के सिर की कलगी और सघन, ऊंची और चमकीली हो गई। अब जैसे ये जो कलगी होती है ना, ये वाली, ये जो चल कलगी होती है, ये सघन और रंगीन यानी घनी और रंगीन होने और चमकीली होने लगी। चोंच अधि बंकिम और पैनी हो गई, मतलब चोच जो थी बंकिम मतलब चमकदार और पैनी होने लगी यानी नुकीली होने लगी। गोल आंखों में इंद्र इंद्रनी भी नीलाभ दुती झलकने लगी, यानी कि जो आंखें थी वो भी नीली नीली और चमकीली सी चमक आने लगी। दुती मतलब चमक जिसको बोलते हैं वो आने लगी। लंबी नील हरित ग्रीवा की हर भंगिमा में धूप छावी तरंगे उठने लगी, यानी कि जो उनकी गर्दन होती है उसमें कहीं चमक कहीं नहीं रहती। धूप छांव का मतलब जहां पे चमक है वो धूप है, जहां पर चमक नहीं है वो छांव है। तो वो जो गर्दन है वो बहुत ही पतली और लंबी होने लगी और उनकी गर्दन जो है चमकीली भी होने लगी। दक्षिण वाम दोनों पंखों में सलेटी और सफेद आलेखन स्पष्ट होने लगा, यानी कि जो इनका पंख थे, जो इनके पंख थे वो बहुत ही चमकदार और स्लेटी रंग के होने लगे। पूंछ लंबी और उनके पंखों में चंद्रिकाओं के इंद्रधनुषी रंग उद्दीप्त होने लगे। इंद्रधनुषी में रंग बिरंगे पंख होते हैं ना, तो रंग बिरंगे पंख होने लगे। रंग हरित पैरों की गर्बीली गति ने एक नई गरिमा से रंजित कर दिया, यानी कि जो जमीन थी उनके पैरों की धुति यानी पर चलने के तरीके जो होते थे, गर्गी गर्बीली गति, चलते कैसे, गर्दन उठा उठा कैसे चलते हैं ना, जैसे लगता है गर्भ में कोई आदमी चल रहा है, घमंड के साथ चल रहा है, तो उनकी जो गति थी वो कैसी होती थी, बड़ी गर्बीली सी रहती थी और देखने में बड़े अच्छे लगते थे। उनका गर्दन ऊंची करके देखना, विशेष भंगिमा के साथ उसे नीची कर दाना चुगना, पानी पीना, टेढ़ी कर सब सुनना आदि क्रियाओं में जो सुकुमारता और सौंदर्य था उसका अनुभव देखकर ही किया जा सकता था। मतलब उनकी हर जितनी भी भाव भंगिमा थी उसमें एक ना एक हुनर के साथ हो रहा था। मतलब उसको देखो तो बड़ा अच्छा लगता था, कैसे छोटे छोटे से हम लेके आए थे और बड़े हो गए थे, बड़े सुंदर लग रहे थे। गति का चित्र भी आंका जा सकता है, मतलब वो जिस तरीके से धीरे धीरे सारा काम कर रहे थे उसको देखना बड़ा अच्छा लगता था। मोरनी का विकास मोर के समान चमत्कारिक तो नहीं हुआ, परंतु अपनी लंबी धूप छावी गर्दन, हवा में चंचल कलगी, पंखों की शाम श्वेत पत्र लेखा, मंथर गति आदि में वह भी मोर की उपयुक्त सहचारिणी होने का प्रमाण देने लगी। देखिए मोर तो होता है रंग बिरंगा, ठीक है, मोर रंग बिरंगा, उसके पंख भी बहुत रंग बिरंगे होते हैं, सब होता है, लेकिन मोरनी के नहीं होते। मोरनी सिंपल रहती है, उसके पंख भी रंग बिरंगे नहीं होते और वो इतनी रंग बिरंगी नहीं होती। तो उसके अंदर भी बदलाव हुए, लेकिन उतने नहीं जितने सुंदर मोर होता है, उतनी सुंदर मोरनी नहीं होती है। नीलाभ ग्रीवा के कारण मोर का नाम Neelkanth और उसकी छाया के समान रहने के कारण मोरनी का नाम हुआ राधा। तो मोर का क्या नाम रखा गया था? Neelkanth, और मोरनी का नाम राधा रखा गया। मुझे स्वयं ज्ञात नहीं कि कब Neelkanth ने अपने आप को चिड़ियाघर के निवासी जीव जंतुओं का सेनापति और संरक्षक नियुक्त कर दिया। यानी कि Neelkanth ने क्या कर दिया, जितने भी जीव जंतु थे पिंजरे के अंदर उन सब का संरक्षक और सेनापति बन गया। मतलब उसके हिसाब से सारे काम होने लगे थे। सवेरे ही वह सब खरगोश, कबूतर आदि की सेना एकत्र कर उस ओर ले जाता जहां दाना दिया जाता। सबको एकत्र करके दाने की जगह ले जाता और घूम घूम कर मानो सबकी रखवाली करता रहता था। किसी ने कुछ गड़बड़ की और वह अपनी तीखी चंचू प्रहार से उसे दंड देता था। यानी किसी ने अगर गड़बड़ की तो अपनी चोंच जो है उसको चुभा देता था और उसको पनिशमेंट देता था। खरगोश के छोटे बच्चों को वह चोंच से उनके कान पकड़कर ऊपर उठा लेता था। मतलब जो खरगोश के छोटे छोटे बच्चे उनके कान पकड़ के उनको ऊपर उठा लेता था। और जब तक वे अंतर क्रंदन ना करने लगते उन्हें अधर में लटकाए रखता। मतलब जब तक वो जोर जोर से चिल्लाने नहीं लगते उनको बीच में ही लटकाए रखता था। कभी कभी उसकी पैनी चोंच से खरगोश के बच्चों के कर्ण भेद संस्कार हो जाते थे। मतलब उसकी पैनी चोंच से क्या होता था, एकदम पैनी चोंच थी ना, उससे कर्ण भेद यानी कि कान छिद जाते थे उसके, कर्ण भेदन यानी कि कान का छेदन हो जा, संस्कार हो जाता था। पर वे फिर कभी उसे क्रोधित होने का अवसर नहीं देते थे। इतना होने के बाद फिर क्या होते थे, खरगोश कभी उन्हें दोबारा गुस्सा होने का मौका नहीं देते थे।
दंड विधान के समान ही उन जीव जंतुओं के प्रति उसका प्रेम भी असाधारण था। मतलब जिस तरीके से वो दंड देता था उसी तरह इन जीव जंतुओं को उतना ही वो प्यार भी करता था, बहुत ज्यादा प्यार करता था। प्रायः वह मिट्टी में पंख फैलाकर बैठ जाता था। हमेशा क्या करता था, मिट्टी में अपने पंख फैला के बैठ जाता था और वे सब उसकी लंबी पूंछ और सघन पंखों में छुआ छुआ छुअल का खेल करते थे, छुपा छुपाई का खेल करते थे उसके पंख में। जीव जब भाई वो बहुत बड़ा था तो छोटे छोटे बच्चे खरगोश के, कबूतर के सब उसके पंखों में जो है छिप जाते, निकल आते, ये सारा खेल चलता था। ऐसी किसी स्थिति में एक सांप जाली के भीतर पहुंच गया। एक दिन क्या हुआ, एक सांप उस पिंजरे के अंदर पहुंच गया। सब जीव जंतु भाग भाग कर इधर उधर छिप गए, केवल एक शिशु खरगोश सांप की पकड़ में आ गया। मतलब सारे जीव जंतु चले गए, लेकिन एक छोटा सा खरगोश का बच्चा उस सांप की पकड़ में आ गया था। निगलने के प्रयास में सांप ने उसका आधा पिछला शरीर तो मुंह में दबा रखा था, शेष आधा जो बाहर था उसे चीची का स्वर भी इतना तीव्र नहीं निकल सकता था कि वह कि किसी को स्पष्ट सुनाई देता। मतलब सांप ने एक खरगोश के बच्चे को पकड़ लिया, आधा उसको निकल लिया और आधा जो बाहर था उससे चीची की आवाज आ रही थी, लेकिन वो इतनी तेज नहीं थी कि वो आकर्षित, उस चीची की आवाज से कोई आकर्षित होकर उसको बचाने के लिए जाता भी, वो बहुत धीमा स्वर था। Neelkanth दूर ऊपर झूले में सो रहा था। उसी के चौकन्ने कानों ने उस मंद स्वर की व्यथा पहचानी और वह पूंछ पंख समेटकर सर से एक झपट्टे में नीचे आ गया। मगर उस चीची के धीमे स्वर को भी Neelkanth ने ऊपर बैठे झूले में सुन लिया और वो तुरंत अपने पंख समेटकर नीचे आ गया सर से एक ही झटके में। संभवतः अपनी सहज चेतना से ही उसने समझ लिया कि सांप के फन पर चोंच मारने से खरगोश भी घायल हो सकता है। उसने समझ लिया कि अगर हम फन पे चोट मारेंगे तो आधा उसके मुंह के अंदर खरगोश है, तो अगर फन पे चोंच मारता तो खरगोश भी घायल हो सकता था। ये चीज Neelkanth ने समझ ली थी। उसने सांप को फन के पास पंजों से दबाया, मतलब उसके फन जो थे वहां से पहले पंजों से दबाया और फिर चोंच से इतने प्रहार किए कि वह अधमरा हो गया। मतलब पहले उसके फन को दबा दिया और उसके बाकी शरीर पर चोंच से खूब सारे वार किए, जिससे वो सांप एकदम अधमरा हो गया। पकड़ ढीली पड़ते ही खरगोश का बच्चा मुंह से निकल तो आया, परंतु निश्चेट सा वहीं पड़ा रहा। मुंह से तो निकल आया मगर उसके अंदर जान नहीं थी, वो बिल्कुल निश्चेता, बिल्कुल बेकार सा हो गया, उसको चोट लग चुकी थी, वो वहीं पड़ा रहा। राधा ने सहायता देने की आवश्यकता नहीं समझी, परंतु अपनी मंद केका से किसी असमान घटना की सूचना सब और प्रसारित कर दी। मतलब राधा ने कोई सहायता तो नहीं करी, लेकिन उसने अपनी आवाज से जो है वो सबको बता दिया कि यहाँ पर कुछ घटित हो रहा है। माली पहुंचा, फिर हम सब पहुंचे। सबसे पहले माली पहुंचा, फिर बाद में ये लोग पहुंचे। Neelkanth जब सांप के दो खंड कर चुका था तब उस शिशु खरगोश के पास गया, यानी कि पहले उसने सांप को दो टुकड़ों में बांट दिया, फिर वो उस खरगोश के बच्चे के पास गया। रात भर उसे पंखों के नीचे रखे ऊष्मा देता रहा, रात भर उसे अपने पंखों के नीचे रखकर गर्माहट देता रहा कि वो सही हो जाए। कार्तिकेय ने अपने युद्ध वाहन के लिए मयूर को क्यों चुना होगा, यह उस पक्षी का रूप और स्वभाव देखकर समझ में आ गया। तो भगवान कार्तिकेय हैं, शिव जी के पुत्र कार्तिकेय और गणेश जी है ना, तो कार्तिकेय जी का वाहन क्या है? मोर है। तो अब समझ में आया कि कार्तिकेय जी ने अपने वाहन के रूप में मोर को क्यों चुना, ये ये सारे प्रकरण देखकर हमें समझ में आया। मयूर कला प्रिय वीर पक्षी है, मतलब वो बहुत कला को पसंद कर पसंद करता है और वीर भी है, हिंसक मात्र नहीं है, मतलब वो हिंसक, आप उस पर अटैक करोगे तो वो करेगा। इसी से उसे बाज, चील आदि की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता है, जिसका जीवन ही क्रूर क्रम है। मतलब बाज और चील क्या होते हैं, वो क्रूर पक्षी हैं, लेकिन मोर क्रूर नहीं है, मगर आप उसको परेशान करोगे तो वो आपको तकलीफ जरूर देता है। Neelkanth ने उसकी जातिगत विशेषताएं तो थी ही, उसका नाम उसका मानवीयकरण भी हो गया था। मतलब उसकी जो जाति की विशेषताएं थी वो तो था ही, लेकिन उसके अंदर जो भावनाएं आई थी दूसरों के लिए, जैसे मानवों में भावनाएं होती हैं वैसे उसके अंदर वो भावनाएं भी आ चुकी थी Neelkanth के अंदर। मेघों की सांवली छाया में अपने इंद्रधनुष के गुच्छे जैसे पंखों को मंडलाकार बनाकर जब वह नाचता था तब उस नृत्य में एक सहजता लय ताल रहता था। वर्षा ऋतु में, यानी कि मोर सबसे ज्यादा वर्षाकार मतलब ऐसे ऊपर उठा लेता था, ऐसे करके उठा के नाचता है ना मोर, तो मंडलाकार ऐसे करके बन जाता है। नाचता था तो वो उसके नाच में एकदम सुर लय ताल सब कुछ होता था। आगे पीछे दाहिने बाएं क्रम में घूमकर वह किसी अलक्ष्य सम पर ठहर ठहर जाता था। मतलब उसका नाच जो होता था वो देखने लायक होता था, वो इतना सुंदर नृत्य करता था वर्षा ऋतु में। राधा Neelkanth के समान नहीं नाच सकती थी, राधा नहीं नाचती थी, परंतु उसकी गति में भी एक छंद होता था। मतलब जब वो साथ मिलाती थी, Neelkanth का साथ देती थी नाच में, तो हमेशा उसका नाच भी उसकी लय के साथ ही चलता था। जैसे वो लय चलाता था वैसे लय चलता था, मगर उतनी सुंदर नाच वो नहीं कर पाती थी। वह नृत्य मग्न Neelkanth की दाहिनी ओर के पंख को छूती हुई बाईं ओर निकल जाती थी और बाएं पंख को स्पर्श करती दाहिनी ओर, मतलब दाएं आती थी, दाएं से बाएं और बाएं से ऐसे करके आगे पीछे, मतलब Neelkanth ऐसे करा है तो वो ऐसे करके पंख को छूते हुए इधर निकल जाती थी, फिर इधर खजड़ हो गए ऐसे करके ऐसे निकल जाती थी।
इस प्रकार उसकी परिक्रमा में भी एक पूरक ताल परिचय मिलता था। Neelkanth ने जगह से समझ लिया कि उसका नृत्य मुझे बहुत भाता है। Neelkanth जान गया कि महादेवी वर्मा जी को उसका नृत्य बहुत अच्छा लगता है। यह तो नहीं बताया जा सकता, परंतु अचानक एक दिन वह मेरे जाली घर के पास पहुंचते ही अपने झूले से उतरकर नीचे आ गया और पंखों की सतरंगी मंडलाकार छाता तानकर नृत्य की भंगिमा में खड़ा हो गया। तब से यह नृत्य भंगिमा नित्य का क्रम बन गई। मतलब उसको ये पता चल गया था कि महादेवी वर्मा जी को उसका नाचना बहुत अच्छा लगा। तो एक दिन जब उस जाली घर के पास वो पहुंची जहां पर वो रहता था, वो तुरंत सर्र से झूले से नीचे आया और तुरंत नाचने की भंगिमा होकर वो नाचने लगा। और ये अब रोज की बात बन गई। जैसे महादेवी वर्मा वहां जाती वो तुरंत ही नाचना शुरू कर देता था। प्राय मेरे साथ कोई ना कोई देसी विदेशी अतिथि भी पहुंच जाता। मतलब महादेवी वर्मा के साथ अक्सर क्या होता था, कोई ना कोई देशी विदेशी उनका जो है अतिथि भी पहुंचता था। कोई इसी देश का होता था, कोई परदेश का होता था। और Neelkanth की मुद्रा को अपने प्रति सम्मान पूर्वक समझकर विस्मयाभिभूत हो उठता था। और समझता, जब नील मैं पहुंचती थी तो Neelkanth क्या करता था, नाचने लगता था। तो वो सब अतिथि समझते थे कि हम आए हैं इसलिए वो नाच रहा है, और देखकर बहुत ही आश्चर्यचकित हो जाते थे। कई विदेशी महिलाओं ने उसे परफेक्ट जेंटलमैन की उपाधि भी दे डाली थी। तो कई विदेशी महिलाएं जो आती थी सब उसको बोलते थे ये परफेक्ट जेंटलमैन है, ये एक लेडीज के आते ही इतना सुंदर डांस करने लगता है। जिस नुकीली पैनी चोट से वह भयंकर विषदंत को खंड खंड कर सकता था, उसी से मेरी हथेली पर रखे भुने चने ऐसी कोमलता से हौले हौले उठाकर खाता कि कसी कि की हंसी भी हंसी भी आ आती थी और विस्मय भी होता था। तो मतलब जिस पैनी चोट से उसने सांप को दो खंड दो टुकड़ों में बांट दिया था, वो उसी चोट से महादेवी वर्मा जी की हथेली में रखे हुए दाने उठाता था, मगर बहुत कोमलता से, कभी उनको चोट नहीं आई। लगता था, कभी हंसी भी आती थी कि ये इतनी पैनी चोट से इतना काम कर, इतना भयंकर काम कर सकता है और दाने भी कितनी कोमलता से उठाता है। तो कभी हंसी भी आती थी और कभी बहुत आश्चर्य भी होता था। फलों के वृक्षों से अधिक उसे पुष्पित और पल्लवित वृक्ष भाते थे। मतलब फलों से मतलब फलों से लदे वृक्षों से कहीं अच्छे उसे फूलों और पत्तों वाले वृक्ष ज्यादा अच्छे लगते थे Neelkanth को। वसंत में जब आम के वृक्ष सुनहली मंजरियों से लद जाते थे, यानी वसंत का मौसम आते ही आम के पेड़ों में जब बौर आ जाती थी, अशोक नए लाल पल्लवों से ढक जाता था। अशोक के पेड़ जब होते हैं, जब नए पल्ले नए पत्ते निकलते हैं तो वो लाल लाल होते हैं। तो अशोक के पेड़ क्या होते थे, वो नए पत्ते आ जाते थे। तब जाली घर में वह इतना अधीर हो उठता था कि उसे बाहर छोड़ देना पड़ता था। तो उस समय वो जाली घर में नहीं रहता था, बहुत बेचैन हो जाता था, तब उसे पिंजरे से बाहर छोड़ना पड़ता था।
Neelkanth और राधा की सबसे प्रिय ऋतु तो वर्षा ही थी। जाहिर सी बात है, मोर की प्रिय ऋतु वर्षा ही होती है, तो दोनों की प्रिय ऋतु वर्षा ही थी। मेघों के उमड़ आने से पहले ही वह हवा में उसकी स, स, सजल आहट पा लेते थे। मतलब आसमान में बादल बाद में छाए, लेकिन उससे पहले ही वो बादलों की आहट को पा लेते थे दोनों। और तब उनकी मंद केका की गूंज अनुगूंज तीव्र से तीव्रतर होती हुई मानो बूंदों के उतरने के लिए सोपान पंक्ति बनने लगती थी। मतलब जैसे ही उन्हें लगता था कि अब बादल आने वाले, आने से पहले ही और ये बोलना शुरू कर देते थे, यानी कि वो बादल बूंदों का स्वागत कर रहे थे। उनकी केका यानी उनकी आवाज, मोर की आवाज को क्या बोलते हैं, केका बोलते हैं, तो वो आवाज उन बूंदों का स्वागत कर रही थी। मेघ के गर्जन के ताल पर ही उनके तन्मय नृत्य का आरंभ हो जाता था। मतलब जैसे ही मेघ आते और उनका नाचना दोनों का शुरू हो जाता था। और फिर मेघ जितना अधिक गरजते, बिजली जितनी अधिक चमकती, बूंदों में कि रिमझिमाहट जितनी तीव्र होती जाती, Neelkanth के नृत्य का वेग उतना अधिक बढ़ता जाता और उसकी केका का स्वर उतना ही मंद्र मंदतर होता चला जाता। तो क्या होता, जैसे जैसे बारिश तेज बढ़ती वो उतना अच्छा नाचने लगता और तेज नाचने लगता और उसकी आवाज जो थी वो धीरे धीरे हो जाती थी। वर्षा के थम जाने पर वह दाहिने पंजे पर दाहिना पंख और बाएं पर बायां पंख फैलाकर सुखाता था। मतलब दोनों पंखों पे वो, दोनों पैरों पे वो पंख फैला देता था और अपने पंख सुखाने लगता था जब वर्षा रुक जाती थी। कभी कभी वो दोनों एक दूसरे के पंखों से टपकने वाली बूंदों को चोंच से पीकर पंखों का गीलापन दूर करते थे। पंखों का पानी भी वो कभी एक दूसरों के पंखों से पी लिया करते थे। इस आनंदोत्सव की रागनी में बेमेल स्वर कैसे बज उठा, यह भी एक एक करुण कथा है। मतलब ये दोनों के प्यार के बीच में एक बेमेल का आ जाना, जिसने आकर इन दोनों की ही की कहानी खत्म कर दी। ये बहुत ही दुख में, मतलब दुख भरी कहानी है, वो अब वो बताने जा रही है। एक बहुत ही बुरी दुखमय कहानी जो इन दोनों के बीच के साथ प्रकट हुई थी। एक दिन मुझे किसी कार्य से नखास कोने से निकलना पड़ा, मतलब किसी काम से वो वहीं जा रही थी जहां से इन दोनों को लाई थी, और बड़े मियाँ ने पहले के समान कार रोक ली। इस बार किसी पिंजड़े की ओर नहीं देखूंगी, यह संकल्प करके मैंने बड़े मियाँ की विरल दाढ़ी और सफेद डोरे से कान में बंधी ऐनक को ही अपने ध्यान का केंद्र बनाया। मतलब उन्होंने कहा कि अब मैं किसी पिंजरे की तरफ नहीं देखूं, मैं कुछ नहीं लूंगी। तो उन्होंने उनकी दाढ़ी और ऐनक की तरफ अपना केंद्र बनाया, वो उन्हीं के चेहरे की तरफ देखने लगी बड़े मियाँ की। पर बड़े मियाँ के पैरों के पास जो मोरनी पड़ी थी उसे अनदेखा करना कठिन था। मोरनी राधा के समान ही थी।
बड़े मियाँ के पैरों के पास एक मोरनी पड़ी थी, वो उसको अनदेखा ना कर सकी और वो बिल्कुल ही किसके समान थी? राधा के समान थी। उसके मूंज में बंधे दोनों पंजों की उंगलियां टूटकर इस प्रकार एकत्रित हो गई थी कि वह खड़ी नहीं हो सकती थी। मतलब उसके पैर की जो उंगलियां थी वो पूरी तरह टूट चुकी थी और वो खड़ी नहीं हो सकती थी। बड़े मियाँ की भाषण मेल फिर दौड़ने लगी। देखिए गुरुजी, मतलब भाषण मेल मतलब वो बोलना शुरू कर चुके थे। क्या बोलते हैं? देखिए गुरुजी, कमबख्त चिड़ी मारने बेचारी का क्या हाल किया है, ऐसे कभी चिड़िया पकड़ी जाती है? आप ना आई होती तो मैं उसी के सिर पर इसे पटक देता, पर आपसे भी भी यह अधमरी मोरनी ले जाने को कैसे कहूं। मतलब अगर आप ना आई होती तो मैं चिड़ी मार को ही वापस कर देता, लेकिन इस अधमरी मोरनी को मैं आपको भी ले जाने के लिए कैसे कहूं। मैं मतलब भाई बेकार पक्षी जीव जंतु तो हम लोग कभी अपने घर में लाएंगे नहीं, कोई क्यों खरीदेगा, तो इसीलिए वो भी ऐसे बोलने लगा। सारांश यह था कि सात रुपए देकर मैं उसे अगली सीट पर रखवा कर घर ले आई। क्या हुआ, सात रुपए दिए और वो मोरनी लेकर घर आ गई। एक बार फिर मेरे पढ़ने लिखने का कमरा अस्पताल बन गया। फिर अपने स्टडी रूम में उन्होंने उसको रख दिया क्योंकि वो पक्षी घायल था। पंजों की मरहम पट्टी और देखभाल करने पर वह महीने भर में अच्छी हो गई। मतलब एक महीने उन्होंने अपने पास रखा और वो अच्छी हो गई। उंगलियां वैसी ही टेढ़ी मेढ़ी रही, परंतु वह ठूंठ जैसे पंजों पर डगमगाती हुई चलने लगी। मतलब उंगलियां उसकी सही नहीं हो पाई, लेकिन वो अपने पंजों के बल डगमगाते हुए चल लेती थी। तब उसे जाली घर में पहुंचाया गया। जब वो चलने लगी तो उसे उसी जाली घर में पहुंचाया गया जहां Neelkanth और राधा रहते थे, और नाम रखा गया कुब्जा। नाम क्या रखा गया? कुब्जा। नाम के अनुरूप वह स्वभाव से भी कुब्जा ही प्रमाणित हुई। अब तक Neelkanth और राधा साथ रहते थे, मतलब वो स्वभाव के हिसाब से ही कुब्जा प्रभावित हुई। पहले Neelkanth दोनों Neelkanth और राधा साथ रहते थे इसके आने से पहले पहले। अब कुब्जा उन्हें साथ देखते ही मारने दौड़ती। जैसे ही राधा और Neelkanth को साथ देती वो तुरंत ही उनको मारने के लिए दौड़ पड़ती थी। चोंच से मार मार के उसने राधा की कलगी नोच डाली, पंख नोच डाले। कुब्जा ने क्या किया था, राधा को बहुत घायल मारा और उसके पंख और उसकी कलगी को तोड़ डाला था। कठिनाई यह थी कि Neelkanth उससे दूर भागता और वह उसके साथ रहना चाहती थी। मुश्किल यह था कि Neelkanth कुब्जा के पास नहीं जाना चाहता था और कुब्जा क्या थी, वो Neelkanth के साथ रहना चाहती थी। ना किसी जीव जंतु से उसकी मित्रता थी, ना वह किसी को Neelkanth के समीप आने देती थी। यानी कुब्जा ने किसी भी जीव जंतु, वहां पे बहुत सारे पशु पक्षी थे, किसी से भी उसने दोस्ती नहीं करी और ना ही वो किसी और जीव जंतु को Neelkanth के पास जाने देती थी।
उसी उसी बीच राधा ने दो अंडे दिए, मतलब अब इस बीच में राधा ने दो अंडे दिए जिनको वह पंखों से छिपाए बैठी रहती थी। पता चलते ही कुब्जा ने चोच मार मार के राधा को ढकेल दिया और फिर अंडे फोड़कर ठूंठ जैसे पैरों से सब ओर छितरा दिए। मतलब जैसे ही पता, पता चला कि राधा ने दो अंडे दिए हैं, उसने पहले चोच मार मार के राधा को अलग कर दिया और फिर उन अंडों को भी फोड़ दिया और सारे अंडों को उसको चारों तरफ उसने छितरा दिया। इस कलह कोलाहल से और उसे से भी अधिक राधा की दूरी से बेचारे Neelkanth की प्रसन्नता का अंत हो चुका था। मतलब अब अंडे तो उसके भी थे, Neelkanth के भी थे, तो मतलब इतनी लड़ाई झगड़े और राधा की दूरी से Neelkanth अब बहुत उदास हो चुका था। कई बार वह जाली के घर से भाग निकला था। एक बार कई दिन भूखा प्यासा आम की शाखाओं में छिपा बैठा रहा, जहां से बहुत पुचकार कर मैंने उतारा। एक बार मेरी खिड़की के शेड पर छिपा रहा, मतलब वो पिंजरे से भाग जाया करता था और वो कहीं ना कहीं छिप जाया करता था। किससे? कुब्जा के डर से, क्योंकि कुब्जा को बिल्कुल पसंद नहीं करता था और राधा, वो राधा को पसंद करता था, राधा के पास जाता था तो कुब्जा राधा को मार देती थी, तो इसलिए वो हमेशा जाली घर से भागने के प्रयास में रहता था। मेरे दाना देने जाने पर वह सदा की भांति पंखों का मंडलाकार बनाकर खड़ा हो जाता था, मतलब अभी भी वो मंडलाकार बनाता था, पर उसकी चाल में थकावट और आंखों में एक शून्यता रहती थी, मतलब वो पहले जैसा उतना प्रसन्न नहीं रहता था। अपनी अनुभव अनुभवहीनता के कारण ही मैं आशा करती थी कि थोड़े दिन बाद सब में मेल हो जाएगा। उनका कहने का मतलब है मेरे को इतना अनुभव नहीं था कि बातें इतनी बिगड़ेंगी, मैं सोच रही थी कुछ दिन में ये सारी चीजें ठीक हो जाएंगी, इस चीज का इंतजार कर रही थी, मगर वो नहीं हो पाया। अंत में तीन चार मास के उपरांत एक दिन सवेरे जाकर देखा कि Neelkanth पूंछ पूंछ पंख फैलाए धरती पर उसी प्रकार बैठा है जैसे खरगोश के बच्चों को पंखों में छिपाकर बैठा था। मेरे पुकारने पर भी उसके ने उठने का संदेश नहीं दिया। तो क्या हुआ, एक दिन देखा तो Neelkanth वैसे ही बैठा था जैसे वो एक दिन खरगोश का बच्चा जो है दब गया था सांप के मुंह के नीचे, तो सारी रात उसको पंख फैला के बैठाया हुआ था, उसी तरह बैठा था। महादेवी वर्मा गई, उन्होंने बहुत बार पुकारा मगर वो उठकर नहीं आया। वास्तव में Neelkanth मर गया था। क्या हुआ था, वो इसलिए नहीं आया क्योंकि Neelkanth मर गया था। क्यों का उत्तर तो अब तक नहीं मिला, वो क्यों मरा ये हम अभी तक नहीं जानते। ना कोई बीमारी हुई, ना उसके रंग बिरंगे फूलों में स्तब्ध स्तब्ध जैसे, स्तब्ध मतलब धब्बे जैसे, कहते हैं मोर मरने लगता है तो उसके पंखों पे धब्बे पड़ने लगते हैं, बेरंग होने लगता है, मगर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। शरीर पर किसी चोट का चिन्ह का चिन्ह नहीं मिला, मतलब उसके शरीर पर कोई चोट भी नहीं थी। मैं अपने शाल से लपेटकर उसे संगम ले गई। जब गंगा के बीच धार में उसे प्रभावित किया तब उसके पंखों की चंद्रिकाओं में बिंबित प्रतिबिंबित होकर गंगा का चौड़ा पाट एक विशाल मयूर के समान तरंगित हो गया। मतलब उन्होंने एक अपने शॉल में उसको लपेटा और लपेट जा लपेट के ले जाकर संगम में प्रवाहित करने के लिए ले गई। जब उसे प्रवाहित करने लगी तो पानी के अंदर उसके पंख ऐसे प्रतिबिंबित होते कि गंगा भी जो है अब वो रंग बिरंगी हो गई है। Neelkanth के ना रहने पर राधा तो निश्चेष्ट सी कई दिन तक कोने में बैठी रही। Neelkanth जब नहीं रहा तो राधा एक कई दिन तक एक कोने में बैठी रही। वह कई बार भाग कर लौट आता था, आया था, अतः वह प्रतीक्षा के भाव में द्वार पर दृष्टि लगाए रहती थी। कई बार वो गया था और वापस आ जाता था, इसलिए वो सोच रही थी इस बार गया है फिर वापस आ जाएगा, इसी चाह में वो द्वार पर यानी दरवाजे पर दृष्टि लगाए रहती थी कि वो आने वाला है। पर कुब्जा ने कोलाहल के साथ खोज ढूंढ आरंभ कर दी और इधर कुब्जा ने खूब जोर चल्लाहट से उसने Neelkanth की खोज आरंभ कर दी। खोज के क्रम में वह प्राय जाली का दरवाजा खुलते ही बाहर निकल आती। मतलब जब कैसे खोज उसने करी, जैसे जाली का दरवाजा खुलता वो बाहर निकल आती। आम, अशोक, कचनार आदि की शाखाओं में Neelkanth को ढूंढती रहती। एक दिन आम से उतरी ही थी कि कजली यानी अल्सेशियन कुत्तिया ने उनकी, यानी कि उनकी एक डॉगी थी अल्सेशियन जो जिसका नाम था कजली। एक दिन वो खोज ही रही थी कि वो पेड़ से उतरी और उनकी अल्सेशियन कजली ने सामने पड़ गई और सामने आ गई उसके, किसके, कुब्जा के। स्वभाव के अनुसार उसने कजली पर भी चोच से प्रहार किया। अब कुब्जा तो बहुत ज्यादा दुष्ट थी, उसने क्या किया, अपने स्वभाव के अनुसार कजली पर चोच से प्रहार किया। परिणामतः कजली ने दो दांत उसकी गर्दन पर लग गए। अब कजली को गुस्सा आ गया, उसने भी पकड़ के वार किया और उसने उसके दो दांत कज, कुब्जा के गर्दन पर मार दिए। इस बार उसका कलह कोलाहल और द्वेष प्रेम भरा जीवन बचाया ना जा सका और कुब्जा मर गई। परंतु इस तीन पक्षियों ने मुझे पक्षी प्रवृत्ति की विभिन्नता पर जो परिचय दिया वह मेरे लिए विशेष महत्व था। मतलब ये तीन पक्षी यानी कि Neelkanth, राधा और कुब्जा ने उन्हें पक्षियों के बारे में बहुत कुछ समझाया। किसे? महादेवी वर्मा को, कि पक्षियों में भी ये राग द्वेष जैसी चीजें होती हैं। राधा प्रतीक्षा में ही दुकेली थी, मतलब अब वो हमेशा अकेली थी लेकिन प्रतीक्षा करती रहती थी, वो हमेशा Neelkanth के आने की आस में ही वो अब दुकेली हो गई थी। आषाढ़ में जब आकाश में मेघाच्छन्न हो जाता तब वह कभी ऊंचे झूले पर और कभी अशोक की डाल पर अपनी केका की तीव्रतर करके Neelkanth को बुलाती। और आषाढ़ के मौसम में जब बहुत ज्यादा बादल बरसने लगते तो वो अपनी आवाज ऊंची करके ही Neelkanth को बुलाया करती थी। मगर Neelkanth कैसे आ सकता था, वो तो अब था ही नहीं। तो इस तरीके से महादेवी वर्मा जी ने Neelkanth जो उनके पास मोर थे उनका Neelkanth, राधा और कुब्जा की कहानी बताई, कैसे वो पक्षी आए, कितना बढ़िया उनके साथ था और कैसे कुब्जा के आने पर सब कुछ बिखर गया, ये हमने इस पार्ट में समझा। इस पार्ट के प्रश्न उत्तर लेकर हम थोड़ी देर में आपके सामने उपस्थित होते हैं। Thank you, bye bye.